Hello good morning friends, आज हम लोग पढ़ेंगे cholesterol एस्टिमेशन के बारे में। cholesterol क्या होता है, इसका एस्टिमेशन कैसे करते हैं हम लोग ब्लड प्लाज्मा में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब तक चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जब भी नया वीडियो आए तो आप लोग को मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले हम लोग जानेंगे cholesterol के बारे में कि cholesterol क्या होता है। तो जो cholesterol होता है वो मेन लिपिड होता है हमारे बॉडी में, और ब्लड और ब्रेन टिश्यूज़ में ये मिलता है। सबसे अमाउंट जो होता है लिपिड का वो ब्लड में और ब्रेन टिश्यूज़ में होता है। जो भी ब्रेन टिश्यूज़ बने होते हैं वो लिपिड के बने होते हैं। जो न्यूरॉन्स होते हैं वो मैक्सिमम उसमें लिपिड्स ही प्रेजेंट होता है। और ये जो होता है इंपॉर्टेंट स्टेरॉइड होता है जो कि प्रिकर्सर के जैसे वर्क करता है हमारे बॉडी में, कुछ स्टेरॉइडल हार्मोन्स की सिक्रीशंस की मतलब फॉर्मेशन के लिए। जो स्टेरॉइडल हार्मोन्स होते हैं उनके फॉर्मेशन के लिए ये प्रिकर्सर एज ए प्रिकर्सर वर्क करता है। जैसे में एस्ट्रोजन हो गया, प्रोजेस्टेरॉन हो गया, टेस्टोस्टेरोन हो गया और बीटा एस्ट्राडियोल हो गया, ये सब जितने भी होते हैं स्टेरॉइडल हार्मोन, सेक्स हार्मोन्स होते हैं वो। अब बात करते हैं इसके मेथड्स के बारे में, कौन-कौन से मेथड्स होते हैं cholesterol को एस्टिमेट करने के लिए। तो जो ब्लड में cholesterol का एस्टिमेशन हम लोग करते हैं वो दो मेथड द्वारा करते हैं। एक तो होता है C H O D PAP method और एक होता है वाटसन मेथड। तो दोनों को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। तो आप अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे C H O D PAP method. अगर आप लोग ग्लूकोज एस्टिमेशन नहीं पढ़े हैं तो यहाँ पे आप लोगों को आई, आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं ग्लूकोज का भी टेस्ट की किस तरह से हम लोग ग्लूकोज का टेस्ट लगाते हैं, ब्लड प्लाज्मा का जो ग्लूकोज होता है उसको कैसे एस्टिमेट करते हैं। तो जो C H O D PAP method होता है तो इसका जो फुल फॉर्म होता है cholesterol oxidase phenol four amino antipyrine peroxidase होता है। यानी इसका मतलब जो होता है C H O D, C H O D का जो फुल फॉर्म होता है वो cholesterol ऑक्सीडेज होता है, और पी का फुल फॉर्म होता है फिनॉल, उसके बाद से फोर एंटी अमाइनो पायरिन, उसके बाद से पी फोर परऑक्सीडेज होता है। अगर इसकी प्रिंसिपल के बारे में बात करें तो ये इसका प्रिंसिपल होता है वो एंजाइमेटिक मेथड पे बेस्ड होता है। इसमें जो cholesterol ईस्टर होता है जो ब्लड में प्रेजेंट होता है वो cholesterol स्टरेज के प्रेजेंस में cholesterol प्लस फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। अब जो cholesterol होता है वो cholesterol ऑक्सीडेज के प्रेजेंस में फोर कोलेस्टेन थ्री वन में और प्लस एच टू ओ टू में कन्वर्ट होता है। फोर कोलेस्टेन थ्री वन और एच टू ओ टू में कन्वर्ट होता है। यहाँ पे जो एच टू ओ टू होता है वो फिनॉल जो कि रिएजेंट में अवेलेबल था फिनॉल और फोर अमाइनो एंटीपायरिन से रिएक्ट करता है परऑक्सीडेज के प्रेजेंस में। ये दो कंपाउंड जो है वो रिएजेंट में ही प्रेजेंट थे, फिनॉल और फोर अमाइनो एंटीपायरिन। वो क्या करते हैं एच टू ओ टू से रिएक्ट करते हैं परऑक्सीडेज के प्रेजेंस में और रेड कलर कंपाउंड फॉर्म करते हैं। रेड कलर कंपाउंड को हम लोग क्या करते हैं फोटोमेट्रिकली मेजर्ड कर लेते हैं। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट वाटसन मेथड। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं वाटसन मेथड। तो वाटसन मेथड जो होता है नॉर्मली ये जो वाटसन मेथड होता है उसमें cholesterol जो होता है रिएक्ट करता है वाटसन रिएजेंट से। जो रिएजेंट का कंटेंट होता है उसमें होता है acetic anhydride, glacial acetic acid और सल्फ्यूरिक एसिड। इसमें तीन तरह के एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, एसिटिक एनहाइड्राइड, सल्फ्यूरिक एसिड और ग्लेशियल एसिटिक एसिड। इन तीनों एसिड से ये क्या करता है, रिएक्ट करता है cholesterol. रिएक्ट करने के बाद से ये ग्रीन कलर कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है, ये ग्रीन कलर कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है। तो ग्रीन कलर कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है, इस कलर को हम लोग मेजर कर लेते हैं फोटोमेट्रिकली। तो तब उसके बाद से बात करते हैं हम लोग क्लिनिकल फीचर्स के बारे में कि cholesterol अगर ज़्यादा हो जाता है किस कंडीशन में ज़्यादा होता है, किस कंडीशन में कम होता है। तो जो इंक्रीज्ड लेवल ऑफ cholesterol होता है वो हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया में फाउंड होता है, यानी cholesterol का लेवल इंक्रीज्ड कर जाना। और हाइपर लिपिडीमिया, लिपिड जब इंक्रीज हो जाता है उस केस में भी जो होता है cholesterol का लेवल जो होता है इंक्रीज होता है, क्योंकि ये लिपिड जो होता है वो cholesterol भी है एक प्रकार से। और हाइपोथायरॉयडिज्म, हाइपोथायरॉयडिज्म में इंक्रीज हो जाता है और एथेरोस्क्लेरोसिस में इंक्रीज हो जाता है। और डिक्रीज लेवल की अगर बात करें तो cholesterol का डिक्रीज लेवल जो होता है वो हाइपरथायरॉयडिज्म और माल न्यूट माल एब्जॉर्प्शन। माल एब्जॉर्प्शन क्या होता है कि जब भी कोई भी पर्सन कोई भी फूड खाता है तो उसके द्वारा इंटेस्टाइन द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है जो भी न्यूट्रिएंट्स और कंपाउंड्स जो भी फूड में प्रेजेंट होते हैं उसको एब्जॉर्ब किया जाता है। तो उसकी अगर डेफिशिएंसी हो जा रही है, नहीं एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है प्रॉपर मात्रा में, तो उसको बोलते हैं माल एब्जॉर्प्शन। उसके बाद आता है लीवर डिजीज़ और एनीमिया, इन सब कंडीशंस में होगा डिक्रीज हो जाएगा cholesterol का लेवल। तो, तो तब तक लेता ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।